गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर Smita Shrivastava आपके लिए लेके आई हूँ protozoa के कुछ क्वेश्चंस जो कि आपको बीएससी और टीजीटी पीजीटी दोनों के ही लिए आवश्यक हैं तथा कुछ इससे आपको मदद मिल सकती है। तो हम इसके कुछ क्वेश्चन आज पढ़ेंगे। यदि आपको पसंद आता है तो मैं इस तरह के क्वेश्चन और भी लेकर आती रहूँगी। तो पहला हमारा क्वेश्चन है, काला आजार फैलता है किसके द्वारा? फ्लीवोटोमस के द्वारा, ग्लोसिना के द्वारा, जू द्वारा या एडीस के द्वारा। इसका आंसर है वन, यानी ए, फ्लेविटोमस के द्वारा। काला आजार फैलता है फ्लेविटोमस के द्वारा। ये क्वेश्चन टीजीटी बायोलॉजी 2013 में आया हुआ है। अब इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बता देती हूँ कि काला आजार नामक रोग सामान्यतः protozoa लिशमानिया डोनोवेनी द्वारा उत्पन्न होता है। किसके द्वारा होता है ये? लिशमानिया डोनोवेनी के द्वारा। जबकि ओरिएंटल सोर लिशमानिया ट्रॉपिका द्वारा होता है। लिशमानिया का वाहक रेत मक्खी यानी सैंड फ्लाई या फ्लेवियो फ्लीवोटोमस होती है, जो कि इसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर फैलाती है, यानी ट्रांसमिटेड करने का काम करती है। इसके बाद हमारा दूसरा क्वेश्चन है, काला आजार निम्न के द्वारा प्रसारित होता है। ये उसी क्वेश्चन को दूसरी तरह से पूछा गया है। सीसी फ्लाई के द्वारा, ड्रैगन फ्लाई के द्वारा, सैंड फ्लाई के द्वारा या फ्रूट फ्लाई के द्वारा। तो इसका जो आंसर होगा ये होगा सी, सैंड फ्लाई के द्वारा। ये क्वेश्चन भी टीजीटी बायोलॉजी 2003 में पूछा गया है। इसके बाद हम आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, नंबर थ्री, सैंड फ्लाई किस रोग के रोगाणुओं को फैलाती है? ये सारे वही क्वेश्चन हैं, इनको घुमा फिरा कर इस तरह से हर बार टीजीटी पीजीटी में पूछा गया है। तो इसके ऑप्शन है काला आजार, टाइफाइड, निद्रा रोग और मलेरिया। तो सैंड फ्लाई किस रोग के रोगाणुओं को फैलाती है? काला आजार। इसका आंसर है ए, काला आजार। ये भी टीजीटी बायोलॉजी 2002 में पूछा गया क्वेश्चन है। इसके बाद है लिशमानिया डोनोवेनी से कौन सा रोग होता है? तो ये अभी हमने पढ़ चुके हैं। इन्हीं क्वेश्चनों को घुमा फिरा कर बार बार पूछा गया है। इसका आंसर होगा काला आजार। इसके ऑप्शंस हैं निद्रालु व्याधि, ओरिएंटल सोर, काला आजार और पेचिस या डिसेंट्री। तो इसका आंसर होगा काला आजार। ये भी टीजीटी बायोलॉजी 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, काला आजार बीमारी का वाहक है। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर होगा बी फ्लेवी फ्लीवोटोमस। ये पीजीटी 2010 और 13 दोनों में पूछा गया क्वेश्चन है, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रुधिर कणिकाओं में शुफनर के बिंदु दिखाई देते हैं। फाइलेरिया के कारण, मलेरिया के कारण, काला आजार के कारण या जीआरडीएसएस के कारण। तो इसका आंसर होगा मलेरिया के कारण, आंसर बी जो होगा इसका सही आंसर होगा। इसके बारे में मैं आपको कुछ बता देती हूँ, जैसे कि मनुष्य के लाल रुधिर कणिकाओं में शुफनर के बिंदु मलेरिया रोग के दौरान एक विशेष अवस्था में दिखाई देते हैं। जब मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम वाइवैक्स के क्रिप्टोमीरोजॉइड्स आरबीसी में प्रवेश करते हैं तो ये क्रमशः सिग्नेट रिंग अवस्था तथा अमीबीय अवस्था प्रदर्शित करते हैं। अमीबीय अवस्था में नारंगी या पीले रंग के शुफनर डॉट हमको दिखाई देते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है protozoa का एक वर्ग जिसमें केवल आंतरिक परजीवी सम्मिलित है। इसके ऑप्शन है सार्कोडेना, फ्लैजिलेटा, स्पोरोजोआ और इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा स्पोरोजोआ। ये क्वेश्चन जो है टीजीटी बायोलॉजी 2011 में पूछा गया है। संघ protozoa के वर्ग स्पोरोजोआ के अंतर्गत केवल अंतः परजीवी यानी एंडोपैरासाइट्स होते हैं। इनमें गमन के लिए उपांग यानी अपेंडिक्स अनुपस्थित होते हैं और इनमें है प्रायः स्पोरोजेनेसिस होता है यानी स्पोर्स का जनन होता है। ठीक है, इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है अमीबा में पोषण कैसा होता है? न्यूट्रिशन इन अमीबा is कैसा होता है? पादप सम होता है यानी होलोफाइटिक होता है, परजीवी यानी पैरासाइट होता है, होलोजोइक होता है या फिर सेप्रोबायोटिक होता है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सी, होलोजोइक। ये भी टीजीटी बायोलॉजी 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। अमीबा में जो न्यूट्रिशन होता है वो कैसा होता है? होलोजोइक होता है। ये सर्वाहारी होते हैं और सर्वाहारी का मतलब क्या हो जाता है? सभी प्रकार के, जैसे जलीय सूक्ष्म जीवों को खाते हैं और उसके पश्चात अपनी कोशिका के अंदर फूड वैक्यूल में उनका पाचन करते हैं और अंतः पाचन अंतः कोशिकीय प्रकार का होता है। इनमें जो पाचन होता है वो कैसा होता है? इंट्रासेल्यूलर यानी अंतः कोशिकीय होता है।
इसके बाद हमारे इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र में साइजोंट अवस्था पाई जाती है। ये क्वेश्चन हम पहले भी पढ़ चुके हैं, इसको फिर से रिपीट किया गया है क्योंकि ये दोबारा बार बार इस तरह के क्वेश्चन टीजीटी पीजीटी में पूछे गए हैं। तो इसके आंसर है, पहला है मानव के रक्त में, ब्लड ऑफ मैन, मानव के लाल रुधिर रुधिराणु में, एनाफिलिस मच्छर के आमाशय में, एनाफिलिस मच्छर की लार ग्रंथियों में। Blood of man, erythrocytes of man, stomach of Anopheles mosquito, salivary glands of Anopheles mosquito. तो इसका आंसर हो जाएगा बी, एरिथ्रोसाइट्स ऑफ मैन, यानी मानव के लाल रुधिराणुओं में। ये क्वेश्चन भी पीजीटी बायोलॉजी 2013 में पूछा गया है। इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ कि मलेरिया पर परजीवी जो होता है प्लाज्मोडियम के जीवन चक्र में साइजोंट अवस्था एक अलैंगिक अवस्था है। जो साइजोंट स्टेज होती है वो कौन सी होती है? अलैंगिक अवस्था होती है, यानी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन स्टेज होती है, जो दो स्थानों पर पाई जाती है, या तो मनुष्य के यकृत कोशिका में यानी लिवर सेल्स में, या फिर मनुष्य की लाल रुधिराणु यानी आरबीसीज में। इस अवस्था को साइजोगोनी होती है, जो एक प्रकार का अलैंगिक जनन होती है। ठीक है, यहीं तक हमारा ये दस क्वेश्चन आपके मैं लेकर आई हूँ। यदि आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक करिए और मैं इस तरह के क्वेश्चन और भी लेकर आपके लिए आती रहूँगी। तब तक के लिए टेक केयर, thank you.